हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एस चांद पब्लिकेशन के ऑफिशियल YouTube channel पे। दोस्तों मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं बहुत शानदार एक किताब verbal and non verbal reasoning. दोस्तों इंग्लिश में लिखी है किताब, हिंदी में भी अवेलेबल है, हिंदी में भी एग्जैक्ट ट्रांसलेशन आपके लिए अवेलेबल है। एक एक क्वेश्चन इतना इतना इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों क्या बताऊं आपको। आप एमबीए की तैयारी कर लीजिए, आप डिफेंस यानी एनडीए सीडीएस की तैयारी कर लीजिए, आप बैंकिंग एसएससी की तैयारी कर लीजिए, आप रेलवेज की तैयारी कर लीजिए, आप कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर लीजिए, दोस्तों ये किताब आपके लिए डेफिनेटली बहु उपयोगी साबित होगी। अभी हम इस बुक के, इस किताब के एक एक चैप्टर को अच्छे से क्लियर करवा रहे हैं, चैप्टर बाय चैप्टर सोल्यूशन करवा रहे हैं, वीडियो सोल्यूशन आपके लिए लेके आए हैं। तो दोस्तों आज जो सोल्यूशन हम लेके आए हैं ये है चैप्टर नंबर थ्री, लेकिन ये चैप्टर नंबर थ्री है पार्ट सेकंड का, NonVerbal Reasoning का। दोस्तों NonVerbal Reasoning का पार्ट थ्री है हमारे पास Classification. Classification का मतलब होता है आपको कुछ ऑप्शन दे रखे होंगे और आपको पता लगाना है कि उन ऑप्शन में से कौन सा वाला काम का नहीं है, या यूं कह दें कौन सा वाला ऑड वन आउट है। तो आराम से तैयार हो जाइए एक एक क्वेश्चन को करने के लिए। लिए चलता हूं दोस्तों पहली एक्सरसाइज थर्ड की ए यानी कि थ्री ए एक्सरसाइज पे और कुछ questions हम लोग करने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हम लेके आए हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके लिए। ऑब्जर्व करेंगे कि हमें आउट अगर करना है, ऑड वन आउट अगर करना है तो कौन सा चीज डिफरेंट है, क्यों डिफरेंट है, वो समझते हैं दोस्तों। देखिए फिगर के ओरिएंटेशन से तो कुछ समझ नहीं आ रहा, ये तीन ऐसे, ये तीन ऐसे, ये तीन ऐसे, ये तीन ऐसे, ये ऐसा, तो आप ये नहीं कह सकते साहब ये हॉरिजॉन्टल है बाकी वाले स्लैंट है वर्टिकल है, नहीं, फिर तो वो भी वर्टिकल है, तो आप उस तरीके से तो नहीं कर सकते। अच्छा अब एक काम करते हैं दोस्तों, आप एक चीज पाएंगे तीनों में एक हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल लाइन वाला सर्कल है, यूं कह दीजिए तो आ, वो जो स्क्रू होता है ना, स्क्रू, स्क्रू के बीच की लाइन है। एक आप देखेंगे दोस्तों वर्टिकल है, वर्टिकल है, वर्टिकल है, वर्टिकल है। तीसरी अगर आप देखेंगे तो ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, यहां उल्टी जा रही है, ये ऐसे जा रही है और ऐसे जा रही है। तो आपको समझ आ गया होगा यही एकमात्र डिफरेंट फिगर है हमारा। तो हमें कोई ना कोई तरीका निकालना होगा कैसे कोई चीज डिफरेंट जा रही है। हर चीज के अंदर, हर बॉक्स के अंदर, हर छोटे फिगर को जब आप ऑब्जर्व करेंगे तो अपने आप समझ आ जाएगा। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन करने के बाद समझ आएगा कि हमें क्या करना है। देखिएगा आपको यह समझ आएगा दोस्तों, दो चीजें लेफ्ट में और एक राइट में जा रही है, मतलब दो पैर लेफ्ट में एक पैर लेफ्ट में जा रहा है। ऐसा ही अगर बोलूं तो दो लेफ्ट में एक राइट में जा रहा है।
अगर इसी तरह से बोलें, अगर इसको और लेफ्ट राइट की जगह बोलूं मैं दोस्तों, ये एक एंटी क्लॉकवाइज है, दो क्लॉकवाइज है, दो क्लॉकवाइज है, एक एंटी क्लॉकवाइज है, दो क्लॉकवाइज है, एक एंटी क्लॉकवाइज है, दो क्लॉकवाइज है, एक एंटी क्लॉकवाइज है, यहां पे दो एंटी क्लॉकवाइज है, एक क्लॉकवाइज है, यही मेरा आंसर है। समझ आया आपको भाई? यहां पे अगर आप देखें तो दोनों क्लॉकवाइज एक एंटी, दो क्लॉकवाइज एक एंटी, दो क्लॉकवाइज एक एंटी, दो क्लॉकवाइज एक एंटी, यहां दो एंटी एक क्लॉक, काम खत्म, उल्टा हो गया। किसी ना किसी प्रकार से उन पांच फिगर में से एक डिफरेंट होगा, वही आपको स्पॉट आउट करना है। चलिए हम एक काम करते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ धीरे से बढ़ते हैं। ध्यान से देखेंगे एक एक चीज को दोस्तों, एक एक चीज को, एक एक फिगर को हमें ऑब्जर्व करके देखना पड़ेगा। अगर मैं बात करता हूं एरो, एरो के राइट में है हमारा एरो का बैक, एरो एरो के राइट में, या यूं कह दूं एरो के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एरो के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, एरो के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और एरो के क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। यही एकमात्र है जहां एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। ध्यान से देखेगा, एरो का राइट, एरो का राइट, एरो का राइट और एरो का राइट। ये एरो का लेफ्ट हो गया, यानी ये गलत हो गया, ये रॉन्ग हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। चलिए दोस्तों 23, इसी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 23 आपके लिए। अभी हम थर्ड ए यानी पहली एक्सरसाइज के क्वेश्चन नंबर 23 को करते हैं। देखिए आप देखिए पूरा एक लॉग है, एक एक साइड मिसिंग है, पूरा एक लॉग है, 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 दो साइड मिसिंग है। यही हमारा आंसर है, यही डिफरेंट है। You have to find odd one out, that is the odd, that is out. चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन आया दोस्तों, 26 नंबर करना है हमें। समझ समझ के करेंगे तो मजा आ जाएगा। ध्यान से देखेगा, ये एक फिगर है और ये एक फिगर है जिसको तोड़ के उल्टा करके लिख दिया। उल्टा कैसे कह सकता हूं मैं दोस्तों? ऐसा समझिए ये वाला फिगर उल्टा, अच्छा इसको और, और बेटर कर लेते हैं। नीचे वाले को ऊपर लिख लिया, ऊपर वाले को नीचे लिख दिया। यहां पे देखें ऊपर वाला नीचे आ गया, नीचे वाला ऊपर चला गया, नीचे वाला ऊपर चला गया, ऊपर वाला नीचे चला गया। ये ऊपर वाला ही ऊपर है, नीचे वाला ही नीचे है, नीचे वाला ऊपर चला गया, ऊपर वाला नीचे चला गया। यानी आप समझ गए होंगे जो मैं कहना चाह रहा हूं। आपको सिर्फ ऑब्जर्व करना है, ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे, नीचे वाला ऊपर, डर, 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 डर।
तो आपको करना क्या था दोस्तों, इतना सिंपल Classification के क्वेश्चन आ रहे हैं, आपको एग्जाम के लिए मैं तैयार कर रहा हूं, एक एक चीज के लिए आप तैयार हो जाइए। चलिए अभी और बढ़ते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर 29 करते हैं। Classification है चैप्टर नंबर 3 और एक्सरसाइज 3A। ये एक ऐसा फिगर है जिसको चार भागों में डिवाइड कर दिया, ये एक ऐसा फिगर है चार भाग में डिवाइड है, ये एक ऐसा बार फिगर है चार भाग में डिवाइड है, ये भी चार भाग में डिवाइड है, ये पांच भाग में डिवाइड है। यही मेरा आंसर है भाई। आप देखिए ना, ये चारों इक्वल पार्ट्स हैं, ये चारों इक्वल पार्ट्स हैं, ये चारों इक्वल पार्ट्स हैं, चारों इक्वल पार्ट्स हैं, ये पांच पार्ट्स हो गए हैं, यही हमारा ऑड वन आउट है। क्या ये बात समझ आ रही है आप लोगों को? चलिए आगे लिए चलते हैं आपको अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर देखिएगा दोस्तों 33 है, एक्सरसाइज वही है 3A। जरा देखें आराम से क्या कहना चाह रहा है ये। ओके, आ, मैं जो समझ पा रहा हूं दोस्तों, इसमें कुछ स्ट्रेट लाइन के साथ एक कर्व लाइन है, कुछ स्ट्रेट लाइन के लिए एक कर्व लाइन है, कुछ स्ट्रेट लाइंस के साथ एक कर्व लाइन है, कुछ स्ट्रेट लाइन के साथ एक कर्व्ड लाइन है। इसमें वो कर्व्ड लाइन मिसिंग है, मिसिंग है तो यही मेरा आंसर है, वही मुझे चाहिए जो मिल गया है मेरे भाई। आगे देखिए जरा, आ, चार पार्ट में तोड़ रहा है, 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 तो वो तो नहीं बैठेगा। अच्छा, ये इक्वल पार्ट्स हैं, इक्वल पार्ट्स हैं, यहां भी नहीं बैठेगा। एक बात समझ आ रही है, शायद आपको भी आ रही होगी दोस्तों, ये लाइन और ये लाइन बराबर है, लाइन बराबर है, इंटरसेक्शन अलग जगह पे हुआ है, लाइन बराबर है, इंटरसेक्शन अलग जगह पे हुआ है, ये लाइन ही छोटी है तो काम नहीं आएगी। क्या ये बात समझ आ रही है भाई? आप ये देखिए सेंटर से है यानी डायमीटर है, ये इतनी छोटी है तो उतनी ये छोटी है, ये जितनी छोटी है उतनी ये छोटी है, बट ये छोटी है और ये बड़ी है, ये हमारे काम नहीं आएगी, बाकी सब बराबर हैं। लाइंस जो दो बनी है सब में बराबर हैं, इसमें नहीं है, यही हमारा आंसर है। चलिए लिए चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। थ्री ए ही चल रहे हैं दोस्तों हम। क्वेश्चन नंबर 103, बहुत सारे क्वेश्चन है तो हमने सोचा चलो बाद वाले भी कुछ क्वेश्चन लेके देखें हम। 103 नंबर क्वेश्चन देखिएगा। ऊपर से तो करीब करीब सब कुछ सिमिलर लग रहा है, यहां तक भी सब कुछ सिमिलर लग रहा है, ये राइट है तो ये राइट है, ये लेफ्ट है तो लेफ्ट है। आप देखिएगा जरा, ये एरो एरो की तरह है, बाकी ये उल्टा एरो है, उल्टा एरो है, उल्टा एरो है, यानी क्या, यानी यही आंसर है भाई, बाकी सब में तो सेम है ना, ऊपर से कोई खास डिफरेंस नजर आ नहीं रहा है, नहीं आ रहा है तो नीचे चेक किया हमने, नीचे में ये एक एरो जैसा लग रहा है, ये उल्टा एरो है, उल्टा एरो है, उल्टा एरो है, तो हमारा एक सौ तीन, वन जीरो थ्री का आंसर बी फॉर बॉम्बे हो जाएगा।
एक सौ चौदह, one one four, question number one one four SSC का क्वेश्चन है दोस्तों। देखिएगा, आप अगर ध्यान से देखेंगे तो पाएंगे ये दोनों ही अंदर की तरफ हैं, ये दोनों ही अंदर की तरफ हैं, ये दोनों ही अंदर की तरफ हैं। ये कुछ ऐसा है, ये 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 उसके पीछे पीछे एज इट इज चलता चला जा रहा है, यानी इसका आंसर ए फॉर एप्पल हो जाएगा, क्योंकि यही एक डिफरेंट फिगर है। तो इस तरीके से हमने देखा दोस्तों कि थर्ड ए जो एक्सरसाइज है, मोर देन हंड्रेड questions हैं, हमने कुछ सेलेक्टेड questions किए जिससे कि आपको समझ आ सके Classification के questions किस तरीके से अप्रोच करने हैं, एग्जाम में क्या अटेम्प्ट रहना चाहिए। अब आते हैं दोस्तों एक्सरसाइज थ्री बी पे। अगली एक्सरसाइज है कुछ डिफरेंट होगा। क्या डिफरेंट होगा चलिए देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन को पढ़ते हैं पहले। क्वेश्चन का मतलब है हमारे पास दे रखा है the following problem contains four unnumbered figure. यहां पे फोर अननंबर्ड फिगर है and then there are five problem sets. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Now what you need to do, the four problem figures have certain common features. Select a figure from amongst the answer which possesses the same feature. आपको यहां Classification ही करना है। जो बात इन चारों में है सेम वैसी ही बात इनमें है, वो कौन सी है बस आपको पता लगाना है। आ, जो मुझे समझ आ रहा है बताऊं मैं दोस्तों, ये बराबर इक्वल पार्ट्स में तोड़ दिया, ये बराबर इक्वल पार्ट्स में तोड़ दिया, बराबर है बराबर है। आप देख पा रहे हैं ये इक्वल पार्ट्स तो नहीं है, आप देख पा रहे हैं इक्वल पार्ट्स नहीं है, इक्वल पार्ट्स नहीं है और इक्वल पार्ट्स नहीं है। ये रेप्लिका है एक दूसरे की, आपस में इक्वल पार्ट्स में तोड़ दिया है। फर्स्ट का आंसर फोर हो जाएगा। ये बात भी आपको समझ आ गई होगी। और ऐसे ही क्वेश्चन आगे और हमें देखने होंगे, तो हम आराम से इन्हें जूम कर लेते हैं। चलिए साहब देखें, सेकंड वाले में देखें जरा कि क्या हो रहा है। दोस्तों फोर लाइंस का एक फिगर है जिसके अंदर एक थ्री लाइंस का फिगर है, फाइव लाइन का फिगर है, अंदर फोर लाइन का फिगर है, फोर लाइन का फिगर है, अंदर तीन लाइंस हैं, बाहर फाइव लाइंस है, अंदर फोर लाइंस है। यानी जितना नंबर ऑफ लाइंस बाहर हैं उससे एक कम अंदर हो रहा है, राइट। तो ऐसा ही कुछ यहां पे देखें तो आपको समझ आना चाहिए, शायद समझ आ गया होगा, मैं तो क्या बताऊं। फोर के अंदर फोर है, जितनी बाहर है उतनी अंदर है। फोर के अंदर फाइव आ चुकी है, सर्कल से मुझे लेना देना नहीं है। बाहर फाइव है अंदर फोर है, बाहर फाइव है अंदर फोर है, बाहर फोर है अंदर थ्री है, बाहर फाइव है अंदर फोर है, बाहर फोर है अंदर थ्री है, यानी माइनस वन चलना चाहिए, यानी यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यही तो हमें ऑब्जर्व करना होता है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है? आप ये देख पा रहे होंगे कि थ्री फिगर्स आ रहे हैं, थ्री फिगर्स, राइट, हर एक के अंदर थ्री फिगर्स हैं। अब थ्री फिगर्स किस प्रकार से चल रहे हैं वही हमें देखना है।
आप ये देख पा रहे होंगे कि दोस्तों इसमें एक सबसे अंदर वाला सबसे बाहर वाला कॉमन है, सबसे अंदर वाला सबसे बाहर वाला सेम है, सबसे अंदर वाला सबसे बाहर वाला सेम है, सबसे अंदर वाला सबसे बाहर वाला सेम है। ऐसा इसमें तो नहीं हो रहा है। आ, ऐसा इसमें हो तो रहा है लेकिन इसमें तीनों ही सेम है। ऐसा इसमें नहीं हो रहा है क्योंकि बाहर वाला अंदर वाला सेम नहीं है। यहां बाहर वाला एट है ऑक्टागन, यहां अंदर है हेक्सागन, ये भी नहीं है। वही एकमात्र थर्ड है। ध्यान से देखें, बाहर वाला और सबसे अंदर वाला सेम होना चाहिए, बाहर वाला अंदर वाला सेम होना चाहिए। बीच में एक फिगर है, फिगर का डायरेक्शन कोई भी चलेगा, डायरेक्शन कोई भी चलेगा। हमारा आंसर आ गया है, आपने लॉजिक देख लिया है, लॉजिक समझ में आ गया है। चलिए साहब और आगे बढ़ते हैं। देखिए question number four of the same exercise, exercise three A. कैसे करेंगे देखिएगा। यहां जो बड़ी है और जो छोटी है उनमें डिफरेंस आ रहा है उनके ओरिएंटेशन का, रोटेशन का। 90 डिग्री रोटेट हो गया, 90 डिग्री रोटेट हो गया, 90 डिग्री रोटेट हो गया, 90 डिग्री रोटेट हो गया। अब जरा देखें तो आपको समझ आएगा, ये तो बिल्कुल ही नहीं है क्योंकि सेम है, ये बिल्कुल ही नहीं है सेम है, ये बिल्कुल ही नहीं है सेम है, और ये थोड़ा सा ही अंतर है। यही एकमात्र 90 डिग्री रोटेशन पे है। आपको समझ आ रही है रोटेशन को? भाई ये फिगर, ये लाइन, लाइन जो अंदर की लाइन है, सर्कल के अंदर जो लाइन है उसकी बात कर रहा हूं। ये एग्जैक्ट 90 पे, ये एग्जैक्ट 90 पे, ये एग्जैक्ट 90 पे, ये एग्जैक्ट 90 पे, और ठीक वैसे ये एग्जैक्ट 90 पे है। तो इस तरह का ऑब्जर्वेशन हमने किया। चलिए अभी तो और questions बाकी हैं दोस्तों, यहां दो questions और आए हैं, जरा देखें हम। आ, अगर आप देखें तो टोटल फोर लाइंस का ये फिगर है, जिसमें से तीन अंदर है बाहर एक है। लाइंस मतलब एक तो फिगर की लाइंस हम देख रहे हैं और एक हम जो जो ब्रोकन लाइंस हैं, स्मॉल लाइंस हैं, उनकी बात कर रहे हैं। फोर लाइन का फिगर है जिसमें थ्री अंदर और वन बाहर है। थ्री लाइन का फिगर है, टू अंदर और एक बाहर है। फोर लाइन का फिगर, थ्री अंदर एक बाहर। फाइव लाइंस का फिगर और फोर अंदर एक बाहर, यानी नंबर ऑफ लाइंस जितनी ब्रोकन है और जितनी कनेक्टेड है वो सेम है। कनेक्टेड लाइन से जो फिगर बन रहा है वो और जो जितनी टुकड़ों वाली लाइन है वो सेम है, बस उसमें से एक बाहर करनी है। तो यहां पे देखिएगा जितनी बाहर हैं, मतलब ये जो लाइन जिसके ये फिगर बना है, ये एक एक्स्ट्रा आ गया। शायद मुझे ऐसा लगता है कि एक बार वापस समझा देना चाहिए। पहले क्लोज फिगर को देखिए, क्लोज फिगर फोर लाइंस का बना है, ओपन फिगर अंदर कितनी है, तीन है। क्लोज फिगर तीन लाइंस का बना है, अंदर कितनी लाइन है, दो है।
क्लोज फिगर चार लाइन का बना है, अंदर कितनी है, तीन है। क्लोज फिगर पांच लाइन का बना है, अंदर कितनी है, चार है। क्लोज फिगर पांच लाइन का बना है और अंदर भी पांच है, ये तो हमारे काम का नहीं है। क्लोज फिगर एक दो तीन चार पांच छह का है, एक दो तीन चार पांच और एक बाहर, ये तो सेट हो रहा है मेरे भाई। यहां क्लोज फिगर पांच चार का है, अंदर तीन भी है लेकिन बाहर वाली मिसिंग है। ये तीन का ही फिगर है और अंदर तीन आ गई, काम का नहीं है। ये फाइव का है और अंदर सिक्स आ गई, ये तो बिल्कुल ही काम का नहीं है। यही एकमात्र बचा जो उसको फॉलो कर रहा है। समझ आ गया होगा आपको मैं क्या कहना चाह रहा हूं। मतलब क्लोज फिगर जितनी लाइंस का है उसके अंदर जो लाइंस है वो एक कम है और वो जो लाइन कम है वो जस्ट बाहर है, वो ऐसा कैसा इसमें फॉलो भी हो रहा है। चलिए और देखते हैं दोस्तों, एक और क्वेश्चन को करते हैं, एक और चीज को समझते हैं। क्वेश्चन नंबर छह को अगर देखें तो आप देख सकते हैं नॉर्थ, वेस्ट, ईस्ट और साउथ, ठीक है ना। नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट और साउथ सारे आ रहे हैं भाई। हम तो N E W S news बना लें और एक बार चेक कर लें भाई। नॉर्थ आ गया, नॉर्थ आ गया, ईस्ट आ गया, वेस्ट आ गया, साउथ आ गया, नॉर्थ आ गया और ईस्ट आ गया, वेस्ट आ गया, साउथ आ गया। यानी आप ये देख रहे हैं सर्कल में लाइनें कैसी भी पड़ी हों, क्यों ना पड़ी हों, आपके सारी लाइनें चारों अलग अलग दिशाओं की हैं, कोई भी दो लाइन सेम डायरेक्शन की नहीं है। बट आप देखिए यहाँ पे ये दोनों लाइन सेम डायरेक्शन की है, आप देख सकते हैं ये दोनों लाइन सेम डायरेक्शन की है, आप देख सकते हैं ये दोनों लाइन सेम डायरेक्शन की है, आप देख सकते हैं ये दोनों लाइन सेम डायरेक्शन की है। इसमें कोई भी ऐसी लाइन नहीं है जो सेम डायरेक्शन में जा रही है। आप देख लीजिए नॉर्थ ये हो गई, ईस्ट ये हो गई, वेस्ट ये हो गई और साउथ ये हो गई। यही हमारा आंसर हो गया जो हमने क्वेश्चन मार्क लगा रखा है। भाई आपको जो चारों एरोज हैं वो अलग अलग डायरेक्शन में लेके जाने थे, चारों अलग अलग डायरेक्शन, कोई भी दो डायरेक्शन सेम नहीं होने चाहिए थे। वो जो सेम है वो हटा दें, जो बच गया वो ऑड वन आउट है, यानी Classification में आ जाएगा। चलिए और क्वेश्चन है दोस्तों, सेवन और एट नंबर क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल सिमिलर पैटर्न में जो चल रहा है वही हमें चाहिए। ध्यान से देखिएगा, जैसा ऊपर वैसा नीचे, जैसा ऊपर वैसा नीचे, जैसा ऊपर वैसा नीचे, इसको हम कहते हैं एक्चुअली वाटर इमेज। अभी एक चैप्टर आएगा बाद में वाटर इमेज का भी। जैसा ऊपर वैसा नीचे, दोस्तों जैसा ऊपर वैसा नीचे उल्टा होना चाहिए था, उल्टा होना चाहिए था, ये तो बिल्कुल ही अजीब है और ये जैसा ऊपर वैसा नीचे है ही नहीं। आप ध्यान से देखिए, जैसा ऊपर है ठीक वैसा ही नीचे है। वाटर इमेज का मतलब है यहां अगर मैं लाइन लगा दूं तो इसकी इमेज जो है नीचे नजर आनी चाहिए, इमेज नीचे नजर आनी चाहिए, इमेज नीचे नजर आनी चाहिए, इमेज नीचे नजर आनी चाहिए, जो कि थर्ड में ही नजर आ रही है, और वही तो हमारा आंसर हो रहा है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट में कौन सा Classification चल रहा है, ध्यान से देखेगा दोस्तों। जो बड़ा फिगर है उसी का छोटा फिगर सेम फिगर अंदर है, जो बड़ा फिगर है सेम फिगर अंदर है, जो बड़ा फिगर है सेम फिगर अंदर है, जो बड़ा फिगर है सेम फिगर अंदर है, सेम नहीं है, सेम नहीं है, अंदर है लेकिन सेम नहीं है, सेम है लेकिन ध्यान से देखिए अंदर वाला ब्लैक बाहर वाला व्हाइट है, यहां अंदर वाला व्हाइट बाहर वाला ब्लैक है, बड़ा फिगर का छोटा फिगर सेम अंदर है, वही हमारा आंसर है, यानी फाइव नंबर आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एट का। तो दोस्तों हमने एक एक क्वेश्चन को क्या किया, मैं एक एक क्वेश्चन को क्या कर रहा हूं, ऑब्जर्व करते जा रहा हूं, और मैं जैसे जैसे ऑब्जर्व कर रहा हूं वैसे ही बोल के आपके साथ शेयर कर रहा हूं। आपको एक एक चीज को समझना है कि सर कौन सी बात किस वाले फिगर के लिए बोल रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं, कुछ और क्वेश्चंस लिए चलते हैं। ध्यान से देखेगा, इसमें भी हमें वही ऑब्जर्व करना है, कौन सा ऑड वन आउट है जो इनसे अलग है, इसके मैच कर रहा है। आ, अगर आप देखें एक क्लोज फिगर अंदर एक लाइन, क्लोज फिगर अंदर एक लाइन, क्लोज फिगर अंदर एक लाइन, क्लोज फिगर अंदर एक लाइन। अब इनके जैसा कौन सा होगा, अब बताइए। इतना सिंपल, क्लोज फिगर अंदर एक लाइन, वह लाइन भी parallel to one of the sides. इसके अंदर लाइन है लेकिन ये तो मिक्स हो गई दो जगह पे, कोई भी लाइन के साथ मिक्स नहीं हो रही है, यानी कॉर्नर से मैच नहीं कर रही है, टच नहीं कर रही है। ये लाइन पैरेलल नहीं है किसी साइड से, ये लाइन अजीब सी बीच में खड़ी है और यहाँ दो लाइंस हैं, कुछ करना ही नहीं था। और इतना ही सिंपल क्वेश्चन आपके एग्जाम में आना है दोस्तों। मैंने ऑब्जर्व ही तो करना है, क्वेश्चन ही तो देखना है कि कैसे श्रेयांश सर कर रहे हैं। चलिए आप भी उनको फॉलो कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे देखते हैं कि क्या किया गया है। अगर आप नोटिस करेंगे एक एल बना है जिसके एक पार्ट पे एरो है और एक पार्ट पे डॉट है। एक एल बना है और सब में यही हुआ है। अब जरा देखें यहां कोई एल बना है क्या? नहीं बना है। यहां कोई एल बना है क्या? नहीं बना है। यहां एल तो बना है लेकिन मेरे भाई दोनों तरफ एरो आ चुकी हैं। यहां कोई एल बना है क्या? नहीं बना है। एल बना है, एक तरफ एरो है एक तरफ डॉट है, और यही तो मैंने कहा था। बाद में ये देखते हैं राइट साइड में है, लेफ्ट साइड में है, छोटा है बड़ा है, सब बाद में देखें। अभी तो एग्जैक्टली जो सामने नजर आ रहा है उसको तो फॉलो कर लें हम। जो फॉलो कर लिया उसमें ही सारे एलिमिनेट हो गए, हमारा आंसर वैसे ही आ गया। चलिए और आगे बढ़ना है मेरे भाई, और क्वेश्चन करने हैं। थ्री बी एक्सरसाइज पूरी हो जाती है।
नेक्स्ट एक्सरसाइज आ जाती है थ्री सी। इसमें भी पैटर्न वही है, Classification ही करना होगा, बट Classification को एक अलग ढंग से समझाना होगा, कुछ और नया आएगा। देखते हैं दोस्तों क्या नया आने वाला है। चलिए लिए चलते हैं दोस्तों, कुछ questions को और करते हैं। आराम से देखिएगा किस तरह से questions आ रहे हैं एक्सरसाइज थ्री सी के अंदर। एक एक क्वेश्चन को बहुत आराम से समझेंगे। देखिएगा, आपको समझ आना चाहिए कि भाई यहाँ पे मेरे पास एक कर्व्ड यहाँ पे है, एक कर्व्ड यहाँ पे है, इसी तरह से एक कर्व्ड इधर है और एक कर्व्ड इधर है। हो सकता है दोनों मैच कर गए, लेकिन कुल मिला के दो कर्व्स आ रहे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है पहले ये तो पढ़ लो भाई। In each of the following questions, हर क्वेश्चन में क्या है, there are two problem figures. दो प्रॉब्लम फिगर तो हमने देख भी ली, हमने तो नोटिस भी कर लिया क्या है। फाइव आंसर फिगर्स है, नंबर वन टू थ्री फोर फाइव वो भी नजर आ रहा है। There are certain common characteristic properties between the two problem figures. Select a figure from the among the answer figure which is similar characteristic properties as shown by the figure. भाई इससे पिछले वाले में जो किया था वही करना है। पिछली बार चार के अंदर कॉमन देखकर हमें बाकी पांच में से एक निकालना था, इस बार दो में ही कॉमन देखना है। बस जो कॉमन नजर आ जाएगा हमारा काम हो जाएगा। हमें बहुत आराम से बहुत अच्छे से चेक करना पड़ेगा, कंसंट्रेशन होना चाहिए। अभी मैंने देखे दूसरी बात नहीं करी, क्यों नहीं करी? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जो स्ट्रेट लाइन है ना वो दो है, यहाँ स्ट्रेट लाइन तीन है, तो ये कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है। लेकिन कॉमन क्या है वो बता दूं वापस से। आप देख पा रहे हैं ये एक कर्व लाइन फिगर है, ये एक कर्व लाइन है, इसी प्रकार से ये कर्व लाइन है, ये एक कर्व लाइन है। तो अब देखिए दो कर्व लाइन वाला, एक दो और तीन, तीन कर्व लाइन तो काम, काम नहीं आएगी हमारे। अच्छा इसी तरह से एक दो तीन कर्व लाइन है, अभी तक हम तीन कर्व लाइंस को यूज नहीं ले रहे हैं। आप देख सकते हैं एक दो और तीन, तीन कर्व लाइन, अगेन तीन कर्व लाइन नो काम की। यहां पे एक और दो, अभी तक तो सिर्फ ये काम की है। अब हो सकता है आगे वाले में दो कर्व लाइन आ जाए, अगर आ जाएगी तो हमें वापस से क्वेश्चन को देखना पड़ेगा, कुछ और कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स को ढूंढना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ तो कर्व लाइन की बाहर ही आ गई है भाई, पांच पांच कर्व लाइंस हैं जो नहीं चाहिए हमें। यानी क्वेश्चन फिगर के अनुसार जो आंसर फिगर मैच कर रहा है क्वेश्चन नंबर टेन का, वो है figure number four, answer number four, option number four. अब I am sure आपको समझ आ गया होगा पैटर्न क्या हमने फॉलो करना है। तो देखें दोस्तों एक और क्वेश्चन को अच्छे से समझने का कोशिश करते हैं। यहां आप देखेंगे तो दोस्तों एक तीन लाइन का फिगर है, एक चार लाइन का फिगर है और इंटरसेक्ट हो रहा है। एक चार लाइन का फिगर है, एक पांच लाइन का फिगर है, इंटरसेक्ट हो रहा है। यहां आप देखेंगे, देखो।
यहां पे फोर माइनस थ्री वन का डिफरेंस है, यहाँ four minus five minus four one का डिफरेंस है। यहां अगर इंटरसेक्शन देखें हम तो दोस्तों ये फाइव लाइन का फिगर है, ये थ्री लाइन का फिगर है, डिफरेंस टू का आ गया, अभी तक तो मैच नहीं कर रहा है। यहाँ थ्री लाइन का फिगर है और आपका ये है सिक्स लाइन का फिगर, थ्री का डिफरेंस आ गया, अभी तक तो मैच नहीं कर रहा है। दोस्तों ये भी फोर लाइन का फिगर, ये भी फोर लाइन का फिगर, जीरो का डिफरेंस आ गया। इधर आप देखेंगे तो एक दो तीन चार पांच, फाइव लाइन का फिगर, फोर लाइन का फिगर, वन का डिफरेंस आ गया। One two three, one two three four five, two का डिफरेंस आ गया। तो अगर मैं सिर्फ डिफरेंस ऑफ लाइंस को ही देख रहा हूं, अभी सिर्फ एक ही चीज को देख रहा हूं कि यहां एक थ्री और फोर का है, यहाँ एक फोर और फाइव का है, ठीक वैसा ही यहाँ पे फोर और फाइव का है। बाकी सारे जो भी ऑप्शंस हैं उसमें मैच नहीं कर रहा हमारा ये आंसर। तो आपको समझ आ गया होगा हमारा आंसर क्या है, हमारा आंसर फोर हो गया है। चलिए और आगे लिए चलते हैं दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे लिए चलते हैं। आपको ध्यान से देखेगा क्या है इस फिगर के अंदर, आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा। जितने आ, सर्कल लाइंस हैं उतने ही एरोज हैं, जितने सर्कल लाइंस हैं उतने ही एरोज हैं। यानी अगर दो सर्कल लाइन, सर्कल लाइन का मतलब क्या है भाई, ये सर्कल लाइन का हो गया ना, इसको और क्या कहोगे, सर्कल और लाइन, वो हनुमान जी का जो गदा होता था वैसा एक फिगर, राइट। तो इसे सर्कल लाइन बोल दिया मैंने। तो यहाँ पे दो सर्कल लाइन और दो ही एरोज, तीन सर्कल लाइन तीन ही एरोज, यानी जितने सर्कल लाइंस हैं उतने ही एरो आ रहे हैं, यानी ठीक वैसा ही कोई कॉम्बिनेशन हमें ढूंढना पड़ेगा। ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ दो एरोज हैं और तीन सर्कल लाइन है, अभी तक तो मेरे काम का नहीं है। अभी एक बार पहले एलिमिनेशन कर लेते हैं, सारे या तो एलिमिनेट हो जाएं या दो रह जाएंगे तो हमें दिक्कत है, एक ही रह जाएगा तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। यहां देखें तो भैया चार चार सर्कल लाइंस हैं, दो ही एरोज हैं, अभी काम का नहीं है। यहाँ केवल एक सर्कल लाइन एक एरो है, यानी कि अभी तक तो ये मेरे काम का है। तीन सर्कल लाइंस आ गए, दो एरोज हैं, अभी काम का नहीं है। तीन सर्कल लाइंस आ गई, तीन एरोज भी आ गए, लेकिन ये जो लास्ट वाला एरो है ना, ये चीटिंग वाला एरो है भैया, एक ही एरो के अंदर दो दो एरो बना लिए, ये तो बिल्कुल नहीं होगा। कुल मिला के हमारे को जो चाहिएगा वो तो यही चाहिएगा ना, जिसमें same number of circle lines हैं, सेम नंबर ऑफ एरोज हैं। यहां एक है, वहां दो और तीन थे। तो इसी तरीके से तो ऑब्जर्व करना है दोस्तों। आप अगर नॉन वर्बल को बहुत अच्छे से करना चाहते हैं ना, तो एक फिगर को बहुत आराम से देखिए, दूसरे फिगर को और अच्छे से देखिए, सारे फिगर्स को ऑब्जर्व अच्छे से करेंगे, आपका काम आसान आसानी से हो जाएगा। चलिए अभी और लिए चलते हैं एक और क्वेश्चन के तरफ। यहां पे क्वेश्चन नंबर 28 को कैसे करना है उसको समझेंगे हम। क्वेश्चन नंबर 28 है, एक्सरसाइज देख लीजिए थ्री सी है। थ्री सी एक्सरसाइज के क्वेश्चन को और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे हम।
यहां पे अगर आप देखेंगे तो आप देख पाएंगे जो अंदर वाले दोनों फिगर्स हैं वो सेम है और बाहर एक अलग फिगर है। अंदर वाले दोनों फिगर सेम है, बाहर एक अलग फिगर है। यहां तीनों ही फिगर अलग है। यहां फिगर तो सेम है लेकिन पहला और तीसरा है। देखिए अगर कुछ और नहीं मिला तो मैं इसको कर लूंगा। क्यों कर लूंगा? क्योंकि दो सेम, देखो ऐसे अगर मैं देखूं तो दो सेम एक अलग, दो सेम एक अलग, ऐसा ही यहां पे भी हो रहा है, दो सेम एक अलग, लेकिन वो जो दोनों सेम है ना, ये दोनों ही सेम अंदर वाले हैं। नंबर दे दो भाई, वन है, टू है, थ्री है, वन है, टू है, थ्री है। तो दोस्तों वन और टू सेम, थ्री अलग, वन और टू सेम, थ्री अलग। यहां पे वन और थ्री सेम, टू अलग हो रहा है, अभी इसको छोड़ते हैं अपन। यहां टू और थ्री सेम हो रहा है, वन अलग हो रहा है, इसको भी छोड़ते हैं अपन। ये सभी अलग हो रहे हैं, इसको भी छोड़ते हैं अलग। वन और टू सेम, थ्री अलग। भाई अभी यही तो चाहिए था हमें। हमने कहा वन और टू सेम, थ्री अलग, वन और टू सेम, थ्री अलग, इन द सेम फैशन वन और टू सेम, थ्री अलग, और ऐसा ही तो चाहिए था हमें, वही मिल गया हमें। तो हमारे क्वेश्चन नंबर 28 का आंसर हो जाएगा फाइव नंबर ऑप्शन। चलिए इसे भी देखें हम। सबसे पहले तो ये देखें कि भैया इन तीन दोनों के अंदर तीन डॉट्स हैं, तीन डॉट्स हैं। जरा देखो इसमें चार डॉट्स हैं, जरा देखो इनमें दो डॉट्स हैं, इन्हें तो घर भेज देते हैं भाई। अच्छा, उसके अलावा दो बड़ी लाइंस एक छोटी लाइन, दो बड़ी लाइन एक छोटी लाइन, दो बड़ी लाइन एक छोटी लाइन यहां पे आ रही है। तीनों ही बड़ी लाइंस काम की नहीं है। दो बड़ी लाइन चाहिए थी, दो छोटी लाइन आ गई। चार ऑप्शन कैंसिल हो गए। जब भी आपके चार ऑप्शन कैंसिल हो जाएं तो जो कैंसिल नहीं हो वही हमारा आंसर हो जाता है। और आपको ट्रिक भी समझ आ गई होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगले questions को, क्वेश्चन को और अच्छे से सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। देखिएगा दोस्तों, फोर लाइन का एक फिगर है और एक यूं कह दीजिए एक आ, आपका एक पोर्शन, एक कॉर्नर कट है। फोर लाइंस का फिगर एक, एक कॉर्नर कट है। फिगर थ्री लाइंस का एक कॉर्नर कट है, अभी डाउटफुल में रखते हैं। ये तो बिल्कुल ही अलग हो गया मेरे भाई। फोर लाइंस का है और कॉर्नर कट है, फोर लाइंस का है, कॉर्नर कट है, लेकिन यहां एक एक्यूट एंगल आ रहा है अंदर की तरफ, यहां ये प्रॉपर है, ये तो सर्कल है तो काम का ही नहीं है। तो बताइए जरा इन दोनों के जैसा किसे कहेंगे? इन दोनों के जैसा एग्जैक्टली इन्हें कहेंगे, इसे नहीं कह सकते क्योंकि इनमें सारे जो एंगल्स हैं ना वो आ, बड़े एंगल्स हैं। यहां आप देखेंगे तो तीन एक्यूट एंगल हैं, यहां आप देखेंगे दो ऑब्ट्यूज हैं और दो एक्यूट हैं, दो ऑब्ट्यूज हैं एक एक्यूट है, बट यहां तो बिल्कुल ही अलग फिगर बन जाएगा, ये हमारे काम का नहीं होगा, यही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का फोर हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा और आगे लिए चलते हैं आपको।
एक्सरसाइज वही है दोस्तों थ्री सी, और क्वेश्चन को करते हैं फोर्टी टू नंबर को। देखिए जरा इसमें क्या किया है हमने, फिगर को समझना है, फिगर में कौन सा चीज कैसा चल रहा है बस वही तो देखना है। आप देखेंगे एग्जैक्टली इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया, एग्जैक्टली इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। क्या यहां पे दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया? नहीं किया। क्या दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया? नहीं किया। क्या दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया? नहीं किया। क्या दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया? नहीं किया। बचा कौन सा option? Option number four. Option number four में एग्जैक्टली दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, और वही हमें चाहिए था। चलिए अभी और आगे बढ़ना है, कुछ और questions को करना है। देखिएगा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक सर्कुलर लाइन, कर्व लाइन, दूसरी कर्व लाइन, तीसरी कर्व लाइन, तीन कर्व लाइंस हैं और दो लाइंस स्ट्रेट हैं। दो स्ट्रेट लाइन है, तीन कर्व लाइंस हैं। अभी पहले एक बार तीन कर्व लाइंस पे चेक कर लेते हैं, फिर स्ट्रेट लाइन को देखेंगे। तीन कर्व लाइन दोस्तों, एक दो तीन कर्व लाइन हो रहा है भाई। क्या यहाँ पे तीन कर्व लाइन है? एक दो तीन चार पांच, नहीं है साहब। क्या यहाँ पे तीन कर्व लाइंस है? एक दो तीन, बिल्कुल तीन कर्व लाइंस हैं। क्या यहाँ पे तीन कर्व लाइंस हैं? नहीं। क्या यहाँ पे तीन कर्व लाइंस हैं? चार हैं, यहाँ दो हैं। अब हमें इसके अलावा दो स्ट्रेट लाइन चाहिए, यहाँ भी दो स्ट्रेट लाइंस हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ भी दो स्ट्रेट लाइन है, यहाँ भी दो स्ट्रेट लाइन है, यहाँ भी दो स्ट्रेट लाइन है, यहाँ एक दो तीन और चार स्ट्रेट लाइंस हैं। काम का नहीं है हमारे ये फिगर। तीन कर्व लाइंस, दो straight line, answer is one. So question number forty five का वन हो जाता है। आपको अब समझ आ रहा होगा कि एक्चुअली इस चैप्टर में बहुत ज्यादा टफ नहीं है। जितने नंबर ऑफ questions आप करते चले जाएंगे उतना आसान होता चला जाएगा। और दोस्तों मैंने बहुत सारे क्वेश्चन यूज ले लिए हैं, मतलब मैंने बहुत सारे questions आपको करवा दिए हैं। मैं बस इतना चाहूंगा कि आप उस बुक को खोलो, रिमेनिंग जितने भी questions है ना सारे कर डालो। चलिए हम चेक करते हैं, एक और शीट है आपके पास, आखिरी के दो questions हैं वो भी हम कर लेते हैं। इन questions को करें उससे पहले बस यही कहना चाहूंगा दोस्तों, शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा इस video को, जितना ज्यादा शेयर करेंगे उतना बेहतर है। दोस्तों बुक को परचेज करिए, आपकी ये जो बुक है ना, कोई भी कंपटीशन क्यों ना हो, डेफिनेटली आपको हेल्प करने वाली है। आप बस बुक के साथ चलते चले जाइए। अगर आपने क्यूआर कोड स्कैन करके ये video को पाया है, मैं बता दूं दोस्तों आपको कोई तरह का प्रॉब्लम नहीं आएगा। हर क्वेश्चन आप सॉल्व करवाएंगे, क्योंकि इस video सॉल्यूशन के साथ में हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन वैसे भी बुक में गिवन है, बट अप्रोच जो है ना वो इस video सॉल्यूशन में अच्छे से मिल जाएगी। चलिए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 51 क्या कह रहा है। आप देखिएगा एक बड़ा सा सर्कल है, सर्कल का आधा पार्ट इससे बड़ा है।
एक बड़ा सा स्क्वायर है और इस स्क्वायर का आधा पार्ट इससे बड़ा है। अब आप देखिएगा ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, काम नहीं आएगा। अच्छा, ये स्क्वायर और ये ट्रायंगल है, ये तो बिल्कुल ही काम नहीं आएगा। ये तो सेम फिगर आ गए, वैसे भी काम नहीं आएंगे। तो बचता है ये। अगर मैं ये हेक्सागन को ले लूं, हेक्सागन का आधा और वो उससे बड़ा, ये आ गया साहब। हमने तो यही कहा था आपको कि एक फिगर है उसका आधा उससे बड़ा करके उसके ऊपर लगा दिया हमने। तो आपको सिर्फ ऑब्जर्व ही तो करना है कौन सी चीज कैसे रखी जा रही है। चलिए आखिरी क्वेश्चन लेते हैं दोस्तों, 55 नंबर का क्वेश्चन है, एक्सरसाइज है थ्री सी। चलिए देखते हैं। हम यहाँ पे देख रहे हैं कि तीनों डिफरेंट फिगर हैं, तीनों डिफरेंट फिगर हैं, एक सर्कल जरूर है। आ, इनमें से कौन सा वाला होगा जरा देखते हैं। अच्छा, उसके अलावा हमने देखा ये थ्री लाइन का फिगर है, ये फोर लाइन का फिगर है, ये फाइव लाइन का है, ये सिक्स लाइन का है। तो दोस्तों सेम फिगर तो नहीं आएंगे ना, तीनों अलग अलग फिगर्स चाहिए थे हमें। आ, ये फोर लाइन का है, ये सिक्स लाइन का है, अभी तो उसको नहीं लेते हम। दो सर्कल वाले को भी छोड़ देते हैं अपन। आ, ये मैच कर रहा है शायद, क्योंकि देखिए फाइव का ये सिक्स का है, ये थ्री का है, ये फाइव का है, ये भी नहीं काम आ रहा हमें। देखिए क्या किया हमने, थ्री लाइन का फोर लाइन का सर्कल, फाइव लाइन का सिक्स लाइन का सर्कल, यानी कि दो सेम लाइन तो नहीं चलेंगी। फोर और सिक्स का है, मुझे फाइव और सिक्स का चलता, फोर और फाइव का चलता, ये भी हटा दिया हमने। दो सर्कल आ गए, वैसे भी काम के नहीं है। एक फाइव का है, सिक्स का है, चल जाएगा, एक थ्री का और एक फाइव का नहीं चलेगा। तो हमने तीन फिगर को देखा होता तो ऑब्जर्व ही नहीं कर पाते। तीन में और क्या ऑब्जर्व करना था ये हमने देखना था। दो सर्कल आगे हटा दिया हमने। ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे दोस्तों और ऐसे ही करते चले जाना है। नॉन वर्बल के तीन चैप्टर हो चुके हैं, तीन बड़े चैप्टर हो चुके हैं। अब जो चैप्टर्स हैं बहुत बड़े बड़े चैप्टर्स नहीं हैं, लेकिन जिस भी एग्जाम में अगर ये नॉन वर्बल आती है दोस्तों, जिस भी एग्जाम में ये नॉन वर्बल आती है, आपको मैं क्लियर बता दूं बहुत अच्छे से सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि मेरा मानना है दोस्तों एक बार समझ में आने के बाद ये स्कोरिंग है और स्कोर ही तो करना चाहते हैं अपन, तो बहुत अच्छे से स्कोर करते चले जाएंगे अगर आप इस चैप्टर को अच्छे से समझ लेंगे। तो आज के लिए अलविदा लेते हैं, आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आपने शेयर अगर नहीं किया तो शेयर कर लीजिएगा, अगर मेरा पढ़ाना अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा आपका प्यारा channel S Chand publication. Thank you and take care.